여러분 안녕하십니까? Hello everyone. दोस्तों 2022 में अगर किसी BTS member ने लैंडमार्क क्रिएट किए हैं तो वो हमारे गोल्डन मार्क ने JUNGKOOK ही हैं। लेकिन global army big hit entertainment से काफी नाराज है और कह रही है कि BIG HIT entertainment में JUNGKOOK की कोई Respect नहीं है। साथ ही कुछ आर्मीज का तो ये भी कहना है कि BIG HIT entertainment ने अपने BTS members को सिर्फ मनी बनाने की मशीन समझ रखा है। जब तक BIG HIT entertainment को प्रॉफिट होता है, जब तक कंपनी BTS members को सपोर्ट करती है, अदरवाइज वो उन्हें उनके हाल पर छोड़ देती है। तो ये सारे allegations army big hit entertainment पर क्यों लगा रही है, ये हम आपको डिटेल में बताएं। उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, साथ ही नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर लीजिए, जिससे BTS की कोई भी न्यूज़ आपसे मिस ना हो। दोस्तों ये तो आप सभी जानते ही हैं कि BTS members अभी अपने सोलो वर्क पर फोकस कर रहे हैं। इसके साथ ही सभी मेंबर्स को अपनी मिलिट्री सर्विस पर भी जाना है और 2025 तक वापस भी आना है। वहीं दूसरी तरफ जेहोप, जिन और RM की सोलो एल्बम रिलीज हो चुकी है और BIG HIT entertainment ने कुछ टाइम पहले ही शुगा, jimin और वी की सोलो एल्बम रिलीज होने की अनाउंसमेंट भी कर दी थी। और ये तो मैंने आपको कल ही बताया था कि वी का जल्द ही एक और रियलिटी शो आने वाला है। लेकिन इसके साथ ही 2022 में JUNGKOOK ने 7 फेस छाको के सॉन्ग स्टे अलाइव, जो कि BTS Suga के साथ रिलीज किया था, और अमेरिकन सिंगर चार्ली पुथ के साथ लेफ्ट एंड राइट भी रिलीज किया। इसके अलावा रिसेंटली रिलीज हुआ JUNGKOOK का फीफा एंथम सॉन्ग ड्रीमर्स तो सुपर डुपर हिट रहा, जिसे स्पॉटिफाई पर अब तक 600 मिलियन टाइम्स स्ट्रीम किया जा चुका है। जिसके बाद JUNGKOOK फर्स्ट ऐसे के-पॉप आर्टिस्ट बन गए हैं जिनके स्पॉटिफाई पर सबसे ज्यादा सॉन्ग स्ट्रीम किए गए हों। लेकिन अब क्वेश्चन ये है कि आर्मी BIG HIT entertainment पर इतने बड़े एलिगेशंस लगा क्यों रही है? तो दोस्तों इसका रीजन ये है कि ये सभी JUNGKOOK के सॉन्ग्स किसी ना किसी आर्टिस्ट या कंपनी के साथ किए गए हैं, यानी इसमें BIG HIT entertainment का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है। इसलिए कंपनी ने JUNGKOOK के किसी भी सॉन्ग को सपोर्ट नहीं किया और ना ही उनके इन अचीवमेंट्स पर कोई आर्टिकल पब्लिश किया। यहाँ तक कि जब JUNGKOOK के ये सभी सॉन्ग्स रिलीज किए गए थे तो कंपनी ने इन सभी सॉन्ग्स की लिंक आर्मी के साथ शेयर करना भी सही नहीं समझा।
इसलिए आर्मी का कहना है कि इन सभी सॉन्ग्स से कंपनी को बेनिफिट नहीं हो रहा था, इसलिए उन्होंने JUNGKOOK को सपोर्ट नहीं किया। मैं इस मैटर में ज़्यादा कुछ तो नहीं कह सकती, लेकिन इतना ज़रूर जानती हूँ कि JUNGKOOK ने जिन कंपनीज या आर्टिस्ट के साथ काम किया है उन्हीं का राइट है कि वो आर्टिकल या लिंक शेयर करें। Big hit entertainment company इन सभी कंपनीज की परमिशन के बिना ऐसा नहीं कर सकती। दोस्तों, आपका क्या कहना है इस बारे में हमें कमेंट सेक्शन में बताएं। हम मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care and सारंगेयो।